मुझे पहला सिर में दर्द था, आधा सिर का दर्द, माइग्रेन। तो उनकी एक्सरसाइज देख के मैं करने लगी तो वो ठीक हो गया। 15 आदमी को बता के है तो वो लोग खा के वो उनको भी आराम मिला है।
बताया। नमस्कार, आदाब, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, हम लोग पहुंचे हुए हैं Bangalore. हकीम साहब ने जिस मुहिम की शुरुआत की है, जिसमें हम अपने पेशेंट से मुलाकात कर रहे हैं, जान रहे हैं कि वो हकीम साहब से वो कैसे जुड़े, हकीम साहब की कौन-कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल उन्होंने किया, उन्हें परेशानी क्या थी और कितना आराम उनको हो गया है। तो ये ख़ास बातचीत करने के लिए Bangalore में हम अपने बहुत सारे पेशेंट से मुलाकात तो कर ही रहे हैं, कुछ पेशेंट्स हमारे क्लिनिक पर भी पहुँचे हमसे मिलने। और आज मैं जिस जगह मौजूद हूँ, एक ख़ास मेहमान हमारे साथ हैं जो हकीम साहब से काफ़ी वक्त से जुड़ी हुई हैं। जी हाँ, मैं जिनकी बात कर रही हूँ उनका नाम है अखिला बेगम जी। मिलकर उनका स्वागत करते हैं और जानते हैं उनकी सेहत का राज। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका, आदाब।
शुक्रिया।
मैम, पहले तो आपकी उम्र जानना चाहूँगी और आपके घर में कौन कौन है?
मेरी एज 40 है, 50 है और हमारे घर में 4 लोग हैं। हमारे हस्बैंड और मेरे 2 बेटे हैं।
ठीक है, तो आपके बच्चे क्या करते हैं और सर क्या करते हैं?
हमारे वो बड़ा एक मैकेनिकल इंजीनियर है और छोटा इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर है।
ठीक है।
अभी सिंगापुर गया है बड़ा बड़ा वाला, छोटा इधर ही है, वो भी दिल्ली में काम करता है कंपनी में।
ठीक है। ठीक है, तो आप तो हाउसवाइफ हैं।
हाँ, वो हाउस वाइफ है।
ठीक है, हकीम साहब से आप कैसे जुड़ी?
वो टीवी में, जी सलाम टीवी में देखकर वो उनके दवाई और दूसरों को जो इलाज बोलते हैं वो सुनकर मैं भी उनका इलाज शुरू करी।
आपको क्या परेशानी थी?
मुझे पहला सिर में दर्द था, आधा सिर का दर्द, माइग्रेन।
ठीक है।
तो उनकी एक्सरसाइज देख के मैं करने लगी तो वो ठीक हो गया।
कितने दिन में?
8-10 दिन में ठीक हो गया।
और ये माइग्रेन की प्रॉब्लम कब से थी?
वो मेरी शादी से पहले से थी वो।
अच्छा, वो एक्सरसाइज थोड़ा आप हमें करके दिखा सकती हैं किस तरह से आप करती हैं?
हाँ, ऐसा
जी
ऐसा और ऐसा।
ठीक है, तो आपने इस एक्सरसाइज को करके तो आराम पा ही लिया है। और कोई आपने दवाई का इस्तेमाल किया हकीम साहब की?
हाँ हाँ, गोंसिया,
किस चीज़ के लिए?
वो घुटनों में दर्द और घुटनों में सूजन थी।
कब से?
वो भी बहुत पुराना 8-10 साल का था वो भी कम है अभी।
गौनसिया कब से लेना शुरू किया आपने?
वो भी 8-10 साल से लेना शुरू करे।
तो कितना परसेंट में आराम समझूं?
हाँ, 90%। हाँ, 90%।
90% आराम है। पहले क्या तकलीफ रहती थी उठने बैठने में, चलने फिरने में या फिर सीढ़ियाँ चढ़ने में?
हाँ, घुटने में अकड़ जाते हैं और सूजन आ जाती है और चलने फिरने नहीं होता था। दर्द पैर में खींचना और कमर का दर्द भी कम है, वो खाने से गोंद सिया गोंद।
कम है। तो घर का सारा काम आप खुद ही करती हैं क्या?
हाँ, मैं ही करती हूँ।
तो अब तो कोई तकलीफ नहीं होती?
नहीं नहीं नहीं।
नहीं होती है, ठीक है। हकीम साहब की कोई ऐसी बात जो आपको बहुत पसंद हो, और जैसे कि आप भी जानती हैं कि बहुत सारे ट्रीटमेंट और भी टीवी पे दिखाए जाते हैं, दवाइयाँ बताई जाती हैं, तो हकीम साहब की कौन सी ऐसी बात आपके दिल को छू गई या आपको ऐसा लगा कि मुझे इनकी दवाइयाँ असर कर सकती हैं, आराम पहुँचा सकती हैं, तो कौन सी वो ऐसी बात लगी आपको?
हाँ हाँ, वो बहुत अच्छा <laughs> ये करते हैं, बहुत पसंद है। रोज देखती मैं टीवी में, जिस सलाम में, और जो जो बोलते वो सब काला गोंद, मोरिंगा का गोंद और जैतून नमक और क्या,
तो कुछ कुछ चीज़ें आपने लिख भी रखी होंगी। अच्छा, अगर आपको याद नहीं है तो।
हाँ जैतून का, हाँ ये, और क्या वो जैतून का सिरका और इसका वो क्या वो हलवा आता है ना, वो क्या क्यार
हाँ हाँ, are care का इस्तेमाल भी किया।
are के, हाँ वो सब करती हूँ।
ठीक है। आपके घर में आपके अलावा भी हकीम साहब की कोई और दवाइयाँ खाता है?
नहीं।
आप ही खाती थी।
हाँ
ठीक है। किसी और को भी आपने हकीम साहब की दवाइयाँ बताई हैं?
हाँ, बाहर दो थोड़े 5, 10, 15 आदमी को बता के है, तो वो लोग खा के वो उनको भी आराम मिला है।
बताया? आराम मिला है। फैमिली में भी बताती हैं?
हाँ, फैमिली में तो बताती है।
बताती हैं अब।
हाँ
तो घर वाले अब आपको देख के खुश रहते हैं कि अब आपकी तकलीफ जो है वो 90% ठीक हो गई है, खुश हैं।
हाँ, ठीक हो गया, हाँ खुश है।
ठीक है। हकीम साहब से अगर आप कुछ कहना चाहती हैं इस इंटरव्यू के ज़रिए तो आप कह सकती हैं अपने मन की कोई बात, क्योंकि आपकी कभी फ़ोन पे बात नहीं हो पाई है उनसे।
हाँ, हकीम साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। हकीम साहब के पूरे ये नुस्खे पूरा ये इलाज पूरा ये करते हैं। वो इसका आता है ना वो अदरक लहसुन नींबू का रस, उसमें सिरका डाल के पीते हैं, वो हार्ट ब्लॉकेज के लिए से।
नींबू का रस। तो घर में आप अच्छे से निकाल लेती हैं रस?
हाँ, घर में निकाल के वो भी यूज़ करे। और दूसरा वो क्या वो चूरन पेट के लिए बताते हैं, वो भी बना के वो भी यूज़ करते हैं।
पेट के लिए जो बताते हैं वो।
वो जब भी गैस हो जाता है मेरे बड़े बेटे को, तो वो चूरन खाने से उसको आराम मिलता है।
अच्छा, आराम मिल जाता है।
हाँ,
अच्छा, वो जो चूरन हकीम साहब बताते हैं तो क्या क्या चीज़ें आप उसमें मिलाती हैं, ये बता सकती हैं?
सौंठ, अजवाइन, ज़ीरा और मेथी और धनिया, ये सब मिला के 5-6 चीज़ है वो, और मिला के पाउडर बना के उसका एक एक स्पून वो देती।
मेथी, हम्म हम्म अच्छा, हम्म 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 देती हैं आप, यानी आप नुस्खे भी अपनाती हैं और हकीम साहब की यूनानी दवाई भी इस्तेमाल करती हैं।
हाँ, दवाई भी इस्तेमाल करती।
ठीक है, तो यूनानी ट्रीटमेंट से जुड़ के नुस्खे अपना के कितना अच्छा लगता है मैम?
बहुत अच्छा लगता।
अच्छा लगता है। इससे पहले भी क्या आपने कोई और दवाइयों का इस्तेमाल किया है पैरों के लिए या फिर माइग्रेन के लिए
नहीं, वो बहुत सारे डॉक्टर हकीम बहुत सारे वो दवा यूज करे वो।
दिखाया आपने? हम्म।
इधर भी है ना, इसमें मजेस्टिक में यूनानी सेंटर, उसमें सब लेके खाए, कुछ भी आराम नहीं हुआ, नहीं हुआ।
अच्छा। हम्म। आराम नहीं हुआ। तो अब तो विश्वास है आपको यूनानी पे और घरेलू नुस्खों पे?
हाँ, अभी भी थोड़ा काम करेंगे तो थोड़ा थक जाता है, मगर वो टीके वो हल्दी प्लस वो गोली खा के थोड़ा वो काला गोंद है ना, सियाह गोंद, वो खा के काम करने से थोड़ा ताकत और है जी सर होता है, आराम से काम कर लेते।
हम्म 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 आराम मिल जाता है। अच्छा, ठीक है, उससे ताकत मिल जाती है।
हाँ, तो काम करने में दिक्कत नहीं होती।
ठीक है, पहले की ठीक है, पहले की ज़िंदगी और अब की ज़िंदगी कितनी आसान हो गई है?
हाँ, बहुत आसान है।
आसान हो गई। खुश हैं हकीम साहब से जुड़ के?
हाँ हाँ जी, खुश है। हाँ जी।
चलिए, शुक्रिया मैम, आपने अपना वक्त हमें दिया, अपने घर हमें आपने बुलाया। हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको ढेरों शुभकामनाएं, बहुत सारी दुआएं। आप ऐसे ही सेहतमंद रहें, स्वस्थ रहें और हमारे परिवार का हिस्सा हमेशा बनी रहें। बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपका।
हाँ, शुक्रिया।
तो दर्शकों, आप सभी ने सुना कि मैम किस तरह से अपना ख्याल रखती हैं और हकीम साहब की दवाइयों से, हकीम साहब के नुस्खों से कितना फ़ायदा वो उठा रही हैं। ऐसे ही आप लोग भी स्वस्थ हो सकते हैं, सेहतमंद हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको करना क्या है, एक छोटी सी कोशिश, हमारे साथ जुड़े रहना है। तो आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। अब मुझे भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।